पॉलिंग बूट पे लाइन लगा के ओट दालिए यहाँ पे जो साजिश्चर रिबोकसिंग, रिंगिंग, डुपलिगेट बनाना, डुपलिगेट अडेंटिकार्ट बनाना, पॉलिंग बूट पे घुंडा गर्दी करना, आप अपना काम देखिये, सुबह सुबह अपने घर के ओट दाओ, सुबसे पहले अरे घुंडा गर्दी, इनके तमाम हालात का मैं मुखाबरा करूँगा, मैं तमाम इनके घुंड़ों का मुखाबरा करूँगा, आपको उलजने की जरूरत नहीं है, किसी नुजवान को इन से, किसी से जाके बहस करने क जरूरत नहीं है, इतना काम कीजे के अपने घर के ओर दलाईएे, अपने खांदान के ओर दलाईए, महले में पडोस के ओर दलाईए, जो लोग humble канале को पॉलिन गौत को लेगे जाईए, एक बार positive काम कीजे, एक बार जिम्मेदारी का काम कीजे, election है क्या पॉलिन बूत को जान और और दाना है एलेक्शन इतना ही है ना वाई आप अपना इडेंटी कार्ट लेजाना आपका जमूरी हक है आप इडेंटी कार्ट देना और अपना ओड़ दाना आप इतनी जिम्मादारी निवाल लीजे फिर इसका नताइच बाखुदा कर रहा हूं कि इतने बहतरीन होगे मसल्वानों के लिए मैं बतारे सकता आज ही मेरे पास एकटिए एक चिप्टिए इस चिप्टिए में तराट किके किसी शख्स ने लिखा कि अखबारात में आया या काट खरीदे के तो घर में अंदेर आरेगा घर में अंदेर आरेगा जैसा फोन चार्ज नहीं करे तो फोन नहीं चलता वैसा ही काट चार्ज नहीं करे तो मीटर नहीं चलेगा ये काम हो चुका पुरा गार्निमेंट फैसला कर ली और गार्निमेंट का यह फैसला यही है कि ऐसे फैसले ही आप पुराने शहर में मैं चलने नहीं लूगा हम गरीब हैं हम लूटे वे पीटे वे लोग है वादा चर रहा हूँ चाहे किसी की गर्डमेंटर रहे दो कोई चीफ मोनिश्टर रहे दो अगर कोई ऐसा फैसला इन गरीब बस्तियों में लाओगे कि कार्ड चा लाना अरे ये कौन सा निजाम है हमारी अर्से हयात को तन्मत करो अगर ऐसा होगा तो हलात खराब होंगे मैं कोई मुम्तास खाह या आहिमत पाश्चा खादरी नहीं हो जो है में ले रहे के खामुश मेठोंगा अरे मैं चीफ मिनिश्टर के घर में रोशनी होने नहीं दू होंगी अगर यहां हंदेरा होगा तो वहां भी हंदेरा होगा अगर वाय रोश्टी होगी तो यहां में रोश्टी होगी वाइट राशन काट पे लाइट फरी तेरे माना में करा दूआ यह वेलफेर स्टेट है और वेलफेर स्टेट की जिम्मधारी है के गरीब को सहूलत है सतर साल से गरीबी हटाओ देश बढ़ाओ ना देश बढ़ानों गरीबी हटाईनों आज ये नरेद्दर मोदी बड़े बड़े बातां करके आया मुसल्मानों के खिलाफ जहर उगला गुजरात में फसाद कराया अब देखना दो हजार उननेस में इसकी जमानत जब्त होती आज बड़ाला कर रुपे काउंट में दूँआ सारे हिंदुस्तान को बेखोपो रहा बड़ाला कर रुपे दूँआ सुटसरलेट की बेकों में को रुपे है ठीक है किसी को पद्रा रुपे नहीं मिले अरे मैं जो बोर रहा हूँ करके बता हुआ कल तलंगाना की एसम्बली में जो किराए के घरों में लोग रहे चाहे वो तलाप के टा हो या खुद पुरा हो है दराबाद हो या किसी शहर में होगे जब गरीब मजबूर है आज किसी घर का एडवांस नहीं दे सक्राब घर का एडवांस देने के लिए पैसे नहीं है मैंने का किराया देने के पॉलिंग बूट पे लाइन लगा के ओड़ दा लिए यहां पे जो हरके ओड़ दाओ सुबसे पहले अर्यमडा करदी इनके तमाम हाल verdania ही है B महले में पढस के ओड़ दलाहे हैं जो लोगों को पौलिंग बूटर नहीं मालम हمको पौलिंग बूंग बूट को ले जा आई है एक बार positive काम कीजे एक बार जिम्मधारी का काम कीजे एलेक्षन है क्या पोलिग बूट को जाना और ओड़ाना है एलेक्षन इतना ही है लगाई आप अपना identity card लेगे जाना आपका जमूरी हख है आप identity card देना और अपना और दाना आप इतनी जिम्मादारी निवाल लीजे फिर इसका नताइच बाखुदा कर रहा हूं कि इतने बहतरीन होगे मुसल्बानों के लिए मैं बता रहे सकता है आज ही यदी मेरे पास एक चिटी आई एक चिटी आई इस चिटी में तराक प्टे के किसी शख्स ने लिखा कि अगबारात में आया कि 26 तारिख के अगबारात में आया कि आप लाइट का मीटर के लिए आपको कार्ट खरिदना होगा जैसा फोन का कार्ट खरिदना चार्ज करना अगर इस घरीब बस्तियों में किसी गरे पैसे नहीं है उस दिर कार्ट खरिदने के तो घर में अंदेर आरेगा घर में अंद्यार आरेगा जैसा फोन चार्ज नहीं करें तो फोन नहीं चलता वैसा ही काट चार्ज नहीं करें तो मीटर नहीं चलेगा ये काम हो चुका पुरा गार्निमेंट फैसला कर ली और गार्निमेंट का यह फैसला यही है कि अब एलेक्शन के बाद यह आडल हम लूटे वे पीटे वे लोग है मैं वादा कर रहा हूँ चाहे किसी की कार्डमेंटर रहे दो कोई चीफ मोनिश्टर रहना दो अगर कोई ऐसा फैसला इन दरीब बस्तियों में लाओगे कि कार्ड चार्ज करना और लाइट चलाना अरे ये कौँ सा निजब है हमारी अर्से हयात को तन्मत करो अगर ऐसा होगा तो हलात खराब होंगे मैं कोई मुम्तास खाई या आहिमत पाश्या खादरी नहीं हो जोए में ले रहे के खामुश मेठोंगा अरे मैं चीफ मिनिश्टर के घर में रोश्टर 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 के घर में welfare state की जिम्मदारी है कि गरीब को सहूलत है सतर साल से गरीबी हटाओ देश बढ़ाओ ना देश बढ़ाना गरीबी हटाई ना आज ये नरे दर्मोदी बड़े बड़े बातां करके आया मुसल्मानों के खिलाफ जहर उला गुजराद में फसाद कराया अब देखना 2021 में इसकी जमानत जब्त होती आज 15 लाक रुपे काउंट में दुआँगा सारे हिंदुस्तान को बेखूपों ना ये 5 लाक रुपे दुआँगा सुट्सरलेंट की बेकों में को रुपे है ठीक है किसी को 15 लाक रुपे नहीं मिले अरे मैं जो बोर रहा हूँ कल तलंगाना की एसम्बली में जो किराए के घरों में लोग रहे चाहे वो तलाप के का हो या खुद पुरा हो हैदराबाद हो या किसी शहर में होगे जब गरीब मजबूर है आज किसी घर का एडवांस नहीं दे सक्राप घर का एडवांस देने के लिए पैसे नहीं है महने तोट पेस खरीदे तो टायक्स देते हैं हम छब पल्क करीदे तो टायकस देते हैं आज हमारे टाकसल की बुद्धे विएपर चलेगा और ये विलफेर स्टेट है और विल्फेर स्टेट का जिम्माधारी है के खरीब मजलु میں की कफालत करें मैं कल तलंगाना की असंबली में जो किराई के मकानों में रहने वाले लोगों के लिए कल कोई ऐसी सबसीडी और पालिची का एलान करूंगा कि जिस तरह आज सबसीडी हर चीज को बिल रही है वैसे किराई के मकानों में रहने वालों को भी सबसीडी मिलना चाहिए आज लोग परेशान हैं, कई घरों पर जा रहा हूं, कई मेरे बहना निकल के बोर रहे हैं, कई का ओड़ देना हम परेशान हैं, किराई आने दे सकरें, एडवास पचास पचास हजार रुपे हम दे ने सकरें, अरे गार्नमेंट की जिम्मधारी है, कि महिने को महिने, या मेरे रहने वाले को किराई की सबसिडिय लेना ये गार्नमेंट की जिम्मधारी है, और यह कोशिश करूंगा कि लड़ँगा, छोटे-चोटे मेरे मकानों मे रहने वाले उन गरीब के लिये मेरे लड़ँगा, और उन परेशान हैं, और यहाँ के होट से, या कोड़ पुरे से जीत के जाओंगा जब ही आवाज उठाओंगा तो यहां खूद मेरे रहने वाले को फैदा नहींगा बलके तलंगार वे जितने किराई के मकान में रहने गरीब लोगा वो गरीब लोगों का हख दिरूँगा आपके उट की ताफ़त को यह होता है ना कि आपकी आवाज बन लड़ो और कोई अजब नहीं अगर मैं चदरान उट्टे से लड़ रहा हूं तो इतनी मौबत मिलती मुझको जितनी तरह को टेमे मिले मर्हुमा मान उलाखान ने वापे बहुत खिबात किया इस चदरान उट्टे के लिए यह भी लाखा चदरान उट्टे में था बाबा положid होता हुडा है इसकी इतनी पीट खुजारी होता हुज हुद होता हुद अजब के लड़ता था है Somrum अगर इसकी इतनी पीठ खुजारी के यह खुदपुरे में घसने था हैं ने पिर खुज्रान उट्टा जा कर लड़ता था था हुजर अरे बोल रहा हुँ ठीक है .. अर लोड़ तो चंदराने मुटे से एलेक्शन नए सिर्फ आना अब वो सूत्खारों को ले लिए पूरे तलाप पिटेगे अरे सूत्खारों का तो ऐसा बाजा बजाओंगा 11 के बाद जिस पे जिस पे जिस पे जिलुम हुआ वो दिल से खुश हो रहोंगे को ये मर्द तो मिला गरीब खामूश रहे के जिलुम से के दुआ करता अल्ला इसका हिलाज कर वो तो इसका हिलाज फरत खाया है इन लोगे वास्ते मजलुम की आह में बहुत ताख़त होती है हो सकता अल्ला मेरे को मुंतखित करा इंजे लड़ ले और मैं ऐसा लड़ूगा याखुतपुरे में सूथखारों का नाम और रिशान मिटा दूगा याखुतपुरे से मैं भी आखुतपुरे का शेर बच्चा हूँ कोई मामली बच्चा रहे हूँ आखुत आख़त आख़त गये मैं हो और रहुगा और इस तलाब कट्पे से मेरे मरहुम वालिद की बड़ी महबत थी इस गल्यों में अकेले फिरा करते थे पैदल फिरा करते थे घर घर के लोगों के नाम से वाकिफ थे इंशालला वो महबत को खाहीं मेरे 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 आज लड़ाई है क्या और ये चला रहे क्या अरे हजारों कोर रुपे कमाएं भाई इन लोगों ने इसी तरह कट्टे के होटों से धंदे वाजियां करके कमाएं कैसे कमाएं वो भी बता दे आज तेलेग्यारा में असी लाक मुसल्मान है मैं एक सवाल करता हूँ अभी भी ए एक बार ऐसी फीट खुजाई भोट खुजाई तो बारकस में जवाद मिला इनको पांच साल से जिसम में दर्दाने जारे जब भी स्टेट पे आके हाथ यू रखते पैर में दराग प्रेट पेट पेड़ाग अब फिर फीट खुजर ही इनकी कई ना कई जवाद मिल जाता प्रेट प्राइन हूँ अभी एक पोट आसे से जबराते इखते या फूद पूर में बो分 और वाले पोट्रों से डरते इक नांपन नीक अभी एक काल्ये में दूद करने शह ये के भाफ लुगे लाख सपासन कीश करना अब इदर तुम लोगो पाप ने मिला मेरी ताखत का अंदादा नहीं है तुम्हारे को मैं गरीबों मेरे निखाता हूं ताखत आज शहर से लेके गाउं गाउं असला असला जंगल जंगल तक मेरी ताखत है आज कई ऐसे जमाता मेरे साथ है अगर इदर टेलीफोन करूँगा तो अधर काम खतम हो जाता तुम्हों को मेसेज दिरो मैं चुप सेवेंटी बी के केस में रहे गया टाडा में जाके आयो मैं भी बाबरी मस्जिद के लिए कुछ बच्चे गोटिया खेल करें गया जेल को आज बाबरी मस्जिद के लिए टाडा फे रोबे दोस्सल जेल कटका हो और्डा से प्जीप अगर मूंत तो उफित्खां के रामसे डरती हो अच बढ़े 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 हुदेदार ढरते रामसे है यह का से कि आया आख बड़े बड़े बाता है ठीक है ग्यारा के बाद बताता हूं बेटा तुम लोगा सुपका अब बोल रहे है एलेक्शन के दिन फारत खान है दिखना के देया अफुद्पूरे में वहाँ वाइसा वक्त आया तो हैदराबाद छोड़के चले या हुआ हिजरत कर लोगा अरे शेर का बच्चा हूँ छाप पज्या मार तो हुआ देरी हुकूबत खायं करता हूँ चील के साथ चुड़ी के बच्चे को उठाती साथ तारिख के देन पोलिंग के दिन अगर होंडा कर दी हुई एलेक्शन छोड़के इनको गाणी में दालके लेके चले या तो हुआ से ईलेक्शन आप लोगहां देख लेना है एलेक्शन आप लोग सेख लेना हैの एलेक्शन आप लोग देख लो मह रहो ना हो फोलींग पूलींग पर कम चलना बैटल बैकिंग जलते रम पोलींग बूत पर ननु स्टॉ laps अगर यह उन्टागरदी चली तो पोलिंग आप लगा देखलो गुंडा गर्दी को मैं देखले तो मजूरे मजूरे आप लोगा पोलिंग देखले ते गुंडा गर्दी मैं देखलो इनकी गुंडा गर्दी को मैं देखतो अगर पॉलिस डिपार्टमेंट इटकी हुंडा गर्दी को रोक सकता तो पॉलिस डिपार्टमेंट रोको एलेक्षर है खानून है खानून के मताबिक काम करो अगर पॉलिस डिपार्टमेंट इटकी हुंडा गर्दी नहीं रोक सकता नहीं रोक सकता पॉलिस डिपार्टमेंट में दम नहीं है तो पॉलिस डिपार्टमेंट या खुद पुले के बाहर चले जाओ आदे घट्टे में पूरे खुटों का इत्साम कर देतों यहां पर पॉलिस डिपार्टमेंट या तो कुई की हुड़ा गर देखो रोको खानून है खानून के मताब इक्राम करो नहीं पॉलिस वाले भी मैच फिक्सिंग करीगे चुप चुप का ड्रामा करीगे तो चुप चुप का ड्रामा फिर मैं जवाब देतों साथ तरी इतनी काना काना बिलास्ट हो जाना अगर मैं एक्षन में आया तो कानों में हवाजा फट जाना हाली एक दड़ बलके हवाज आई तो कानों में से खून पीपली कर लाइंट के अरे मैं आरे से पीजेपी से ललों तो हिंकी क्या ताफ़ जी मेरे समरे है आई साथ कांडस भाड़े वैसा फार दे तो इनों को तमाटा टमाटा दबा वैसा दबा दे तो मिटा क्या आपन माईट छोड़ गया उतर रहा क्या मैदान में बता रहा क्या फरक का है बला यह लड़ाई एक इनसाफ की लड़ाई है बरदाश कर रहा हूँ है मेरे मरहूम वालिद को अक्बर अद्दीन गाली देता यह गाली मरहूम को नही मरहूम ने जिसके लिए खिदमत कि कि या उस हलके के लोगों को गाली दे रही है यह गाली मेरे खांदान को या मेरे फर्द को रही है या मजदुमों की एक आवाज को एक खायत को गाली है मैं तो किसी से बतमें जी कभी कब आप किसी तक्रिर में सुने क्या मैं किसी के खांदान के तालुक से या किसी के उनके मर पूरा माफिया चल रहा है शहर में पूरे घुंदागर्दी लैंगरा बिंग गौकाफ के जज़ाद बेशना मुसल्मानों को शहूर में आने नहीं दर है मुसल्मानों को यह भी नहीं मालूम के उनका हक क्या है और हक कैसे हासिल करना आज तरंगाना में 80 लाक मुसल्मान है 80 लाक मुसल्मान में 40 लाक मुसल्मान है जिसको आज तुरकाकस मुसल्मान नूरवख्ष मुसल्मान लद्दाफ मुसल्मान कहा जाता है और उनकी यहाना थे नूरवक्ष मुसल्मानों की गाउं गाउं में तुरक अगस मुसल्मान जो वड़र की तरा फत्तर फोड़ते हैं आज उनके पास खाने को खाना नहीं है आज उनके बच्चे के लिए स्कूल नहीं है आज तालीम नहीं है और मुसल्वानों की खियादत के अपास हज़ारों कोड़ों क्या ये इसलाम है इंआन है ये इमान की निशानी नहीं ये खियामत की निशानी है ये दोका है फरेप आज समाजी इंसाफ का तखाजा ये है कि उनके साथ इंसाफ हो आज इस बस्तियों में जो गरीब लोग रहत जाके उनके घर में पूछो किया फाखर खशी है क्या तकलीफ है आज उनकी आहलात के पीछा करूंगा, एवारे संबली चले रही दूंगा, तलंगाना में इंट से इंट वजा दूंगा, में उस जाहिजात का मुसलमान वारी से, और मेरे हक के लिए हमाह लगा, एवारे संब आज हमको सचार कमिशन की रिपोर्ट आई तेलिंगाना में सुधीर कमिशन की रिपोर्ट आई पड़े लिखो बच्छे वाफिफ होंगे सुधूर कमिशन की रिपोर्ट बता रही के मुसल्वान आज सबसे नीचे सते पे है वर्बत की सते में है मुफलिसी की सते में है मुफलिसी की सते में है इसका एकी ईलाज है समाजी इंसाफ हमारी लड़ा यसाद अदिन अपर अदिन से नहीं है ये तो बेखुफ है ये तंग नजर है ये छोटी नजर के लोगा है ये समझते हैं कि इनकी ती सियासत है कि ये पह नजरिया दे रहा हूं कल ऐसी लाख मुसल्मानों के लिए पांच लाख कोड़ रुपे की आवकाफ की जजाद हासिल करूगा और इसे जब हज़ार और कोड़ रुपे की आवमद नहीं होगी महने को कल आज वकबोट की हरत देखे ना ये तो ऐसा होगया मनलापा की खुई रहर कोई आरा हाथ दालके खारा हाँ पर कल एसेंबली में खड़े होकर मुसल्मानों के लिए वफ कमिशनरेट बनाओंगा वफ कमिशनरेट आप समझे ना वक कमिशनरेट कमिशनरेट याने हाई कोड के जजच के अप एक्वल पावर्स रथे कमिशनरेट को वो फैसला ले सकता और फैसला दे सकता मैं वो मखफ में लओगा कल वकबोट को सबसे ताखत वर इदारा बनाओंगा मुसल्मानों का माशी एक बार से सबसे ज्यादा पैसे वरा इदारा अगर कोई कल था तो वकफ था आज है तो वकफ है कल मैं प्राक्टिकल तरीखे से वकबोट को पाच्छ लाग करोड का इदारा बनाओंगा उसके बाद वाफ बैंक भी होगा वाफ यूनिवर्शिटी होगी वाफ स्कू कियों दिये? क्यों दिये? मुतदार हासिन करेगा ताच लाग तोर रुपा हासिन करेगा याद रखो मैं ऐसा काम कर गया जाओंगा इंशाल्ला कोई मुसल्मान गुरुबत की सत्रे के नीचे लड़ेगा कोई मासुम बच्चा डोस ने पुचे गा मैं हलका या खुद पु कि लोगा रही पहल पघ्चा हुआ हर बच्चे कहाद मैं हमेले की हैसियत से एक हलके के मैमले की हैसियत से एक हमेले की तनखाँ 2,002,002,002,002 ने की तनखाँ यह तनखाँ कैसे मिलती आप जो टैक्स टेते उड़ेग्स की बुनिया पर एक बजट बनता वो बजट नेमेल कुई दुनाइब जितने हमेले पैसे उठाए दो लाग उसमें जाएज 10 रूपय काभी काम ने करें आरे मैं आधे लान कर रहा हूं मैं है मेरी दो लाग रूपय की तंगा हल Corn या खोद्पुरे के यतीम यसीर बच्चों के नाम लिखूंगा हर महिना अल्हम्दूलिछ्छ मैं उस पोजिशन में हूँ के मैं मेरे बच्चा पूपाल ले सकता हूँ आज वो यतीम बच्चे का हख है आज जीत क्या हूँगा तो उस यतीम की दुआउं से जीत क्या हूँगा यतीम होंगा हक अदा करदूगा, मेरे 2 लाग रुपए की तर्खा, कि मादर्सों को वफ करूँगा, यतीम बच्चों के लिए वफ करूँगा, उनकी तालीम के लिए वफ करूँगा, इसकोल, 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 बोला ना, छोटी नेजार, छोटा काम, अरे हजारो कोर रुपए कमाए ना भाई, इनका एक बंगला बेचे तो सोई स्कूल वन्ते, अगर अकबर दिन की है, एक दो बंगले बेच दिये तो यहां सोई स्कूल वन्ते, अब असादो दिन जोक महल बनाए, कान तुमारा महल पर को देतो, माई बेच के दोस्कों स्कूल खोल देतो, जो कि इसका लेन इंडे, पहारे पे बंगला बने ना, दोस्कों को रुपए का है,